सामान्य ज्ञान के प्रैक्टिस सेट की। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड का शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सारनाथ का लॉयन कैपिटल किस शासक से संबंधित है? कनिष्क, अशोक, बिंबिसार या फिर शिशुनाग। तो फ्रेंड्स अगर हम इसकी बात करें तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, अशोक से संबंधित है हमारा लॉयन कैपिटल। नेक्स्ट है, कलिंग प्रदेश के महान शासक कौन हुए? ये आपको पता होगा कलिंग देश के शासक जो थे वो कौन थे? अशोक, खारवेल, अजातशत्रु और चंद्रगुप्त। तो वो थे Kharavela. Option B right answer है। फ्रेंड्स उस टाइम पे हाथी गुफा अभिलेख से कलिंग प्रदेश जो था उसके शासक के रूप में खारवेल का उल्लेख मिलता है। खारवेल चेदी वंश का था। खारवेल को महाराज, महामेधवाहन और कलिंगाधिपति भी कहा गया है। ठीक है, तो इस नाम से भी गिवन हो तो आप वहां पर टिक लगा सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं फ्रेंड्स, बुद्ध का अभिप्राय क्या है? ठीक है, ज्ञान प्राप्ति, मूर्ख, लोभी या फिर अत्याचारी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम देखें तो ऑप्शन ए राइट आंसर है, ज्ञान प्राप्ति। नेक्स्ट है, योग दर्शन किससे संबंधित है? गौतमी, पाणिनि, पतंजलि या जैमिनी। तो friends again twenty day series में ये हमने सारे डिस्कस किए हुए हैं कि ये किन किन से संबंधित हैं। ठीक है, तो आप वहां पे जाके देख लीजिएगा। यहाँ पर मैं डायरेक्ट आपको आंसर बता देती हूँ, ये संबंधित है योग दर्शन पतंजलि से। गौतमी, पाणिनि और जैमिनी के आपको ट्वेंटी डे सीरीज में मिल जाएंगे। ठीक है, इन्होंने कौन कौन से दर्शन की बात की है। नेक्स्ट आते हैं, सिंधु सभ्यता का ज्ञान हमें कहाँ से मिलता है? ताम्रपत्रों से, अभिलेखों से, पुरातात्विक उत्खनन से या फिर साहित्य से। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है सी, ये हमें मिलता है पुरातात्विक उत्खनन से। ठीक है, आ, क्योंकि फ्रेंड्स सिंधु सभ्यता का जो ज्ञान था आ, वो हमें पुरातात्विक उत्खनन से मिला था, क्योंकि वहां पर कोई साहित्य तथा ताम्रपत्र पाए ही नहीं गए थे। जो मृद भांडों पर कुछ ऐसे लेख पाए गए थे परंतु अभी तक उन्हें पढ़ा नहीं जा सका, इसलिए ये कहा जाता है कि उत्खनन से हमें ये मिले हैं, क्योंकि जो जो भी हमें कुछ लिखित मिला है उनको पढ़ा भी नहीं जा सकता, इसलिए ये इनको आ, हम ये बोल सकते हैं कि ये हमारे पुरातत्व से उत्खनन से मिले हुए हैं। नेक्स्ट है, दस दशमलव प्रणाली सर्वप्रथम किसने चलाई थी? आर्यभट्ट, न्यूटन, गैलीलियो या फिर नागार्जुन ने। तो फ्रेंड्स अगर हम इसकी बात करें तो आर्यभट्ट गुप्त काल का गणितज्ञ कहा जाता है और इन्होंने ही दशमलव प्रणाली को सर्वप्रथम बताया था। सूर्य सिद्धांत आर्यभट्ट की प्रसिद्ध पुस्तक का नाम है, तो आप वो भी नोट कर लीजिए, कौन सा? सूर्य सिद्धांत। ठीक है, सूर्य सिद्धांत इनकी पुस्तक का नाम है। ठीक है, नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत की प्रथम तथा अंतिम महिला शासक कौन थी? ये भी मैं आपको डिस्कस कर चुकी हूँ। प्रथम और अंतिम महिला शासक थी Razia Sultan. Option A right answer है। और फ्रेंड्स इनका जो ये किसकी पुत्री थी? ये पुत्री थी।
इल्तुतमिश की, ठीक है, इल्तुतमिश की ये पुत्री थी। और अगर हम बात करें तो इनका जो टाइम पीरियड था वो था 1236 ईस्वी से लेके 1240 ईस्वी, ये इनका टाइम पीरियड था जिन्होंने जिसमें इन्होंने शासन किया था दिल्ली के ऊपर, ठीक है। तो वो थी ए ऑप्शन रजिया सुल्तान। नेक्स्ट आते हैं फ्रेंड्स, किस सूफी संत की दरगाह अजमेर में है? गयासुद्दीन, बाबा फरीद, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती या फिर निजामुद्दीन औलिया। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर है, जो कि हमारा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, रेशम उत्पादन की दृष्टि से अच्छा माने वाला शहर कौन सा है? लखनऊ, वाराणसी, श्रीरंगपट्टनम या दरभंगा। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें रेशम की तो रेशम का जो उत्पादन होता है सबसे ज्यादा वो कर्नाटक राज्य प्रथम स्थान पर है, लेकिन यहाँ पर हमारे ऑप्शन में गिवन नहीं है, तो इस हिसाब से हम बोल सकते हैं कि वाराणसी सही उत्तर होगा, क्योंकि कर्नाटक के बाद वाराणसी आता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर वैसे तो कर्नाटक है लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम वाराणसी पर जाएंगे, ठीक है। और अगर हो सकता है आपके एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो आपको मार्क्स भी दे दिए जाएं, क्योंकि क्वेश्चन में वो ऑप्शन ही गिवन नहीं है, ठीक है। तो ये उस एग्जामिनर पर डिपेंड करता है वो किस तरह से कॉपियां चेक करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, मध्यकालीन भारत के कौन से शासक ने ग्रांटक रोड बनवाई थी? बहुत ही सिंपल है, शेरशाह, अकबर, शिवाजी या औरंगजेब। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है, ये बनवाई थी शेरशाह सूरी ने, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, अब इसमें फ्रेंड शिवाजी के बाल्यकाल पर किसका अधिक प्रभाव पड़ा ये हमें बताना है। शाहजी भोसले, माता जीजाबाई, गुरु कोंडदेव या फिर तुकाबाई मोहिते। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें तो शिवाजी के बाल्यकाल पर माता जीजाबाई का सबसे अधिक प्रभाव पड़ा था। इसके बाद उनके गुरु थे कोंडदेव, उनका प्रभाव पड़ा। शाहजी भोसले और तुकाबाई मोहिते का प्रभाव सिर्फ नाम मात्र का था, मतलब बहुत कम पड़ा था, लेकिन ऑप्शन में साफ दे रखा है किसका प्रभाव अधिक पड़ा था, तो उन सबका नाम मात्र का पड़ा था। तो सेकंड और थर्ड जो है वो हमारा राइट आंसर होगा, तो इस अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन भी यहाँ पे राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस, लाल बहादुर शास्त्री, सरदार भगत सिंह या फिर बाल गंगाधर तिलक। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है option number C, Sardar Bhagat Singh, ठीक है। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? दक्कन पठार, पामीर पठार, बोलिविया पठार या फिर मेसेटा का पठार। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है बी, पामीर का पठार सबसे ऊंचा पठार है। नेक्स्ट आते हैं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अगेन ये भी बहुत पूछा जाता है एग्जाम में। मैदान की अपेक्षा रे, रेगिस्तान की रात अधिक ठंडी क्यों होती है? क्योंकि वहां वायुमंडल का धूलकण नहीं होते, वायु जितनी जल्दी गर्म होती है उतनी जल्दी ठंडी भी होती है, पेड़ पौधे नहीं पाए जाते या फिर रात में वर्षा होती है। तो फ्रेंड्स इसका सीधा साधा मतलब यहाँ पर ये होता है कि वहाँ की जो वायु वायु होती है वो बहुत जल्दी गर्म भी हो जाती है, बहुत जल्दी ठंडी भी हो जाती है, इसलिए रेगिस्तान की रात अधिक ठंडी होती है और दिन अधिक गर्म होते हैं, इसलिए ऑप्शन भी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, ठीक है।
नेक्स्ट आते हैं, वायुमंडल की ओजोन परत हमें किससे सुरक्षा प्रदान करती है? कॉस्मिक किरणों, गामा किरणों, अल्ट्रावायलेट किरणों या फिर एक्स किरणों से। तो फ्रेंड्स ये भी बहुत सिंपल है, आप इजीली बता सकते हैं। वायुमंडल की जो ओजोन परत है वो अल्ट्रावायलेट किरणों से हमें सुरक्षा प्रदान करती है। नेक्स्ट है, विश्व की सबसे लंबी नदी नील, अमेजोन, गंगा या फिर मिसिसिपी, मिसौरी। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, जो कि है नील। नेक्स्ट है, भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी, ब्रह्मपुत्र, गंगा या फिर कावेरी। तो सबसे लंबी नदी है यहाँ पर फ्रेंड्स गंगा, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी रेखा भारत से होकर गुजरती है? मकर, कर्क रेखा, विषुवत रेखा, अटांट्रिक रेखा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये कर्क रेखा गुजरती है। Friends again twenty day series, twenty day series की जो वीडियो है उसमें हमने ये सारी चीजें आपको डिस्कस की हुई हैं, ठीक है। तो आप जरूर देख लीजिएगा, वहां पर मैंने बताया हुआ है ये सारी चीजें किस किस तरह से की जाती हैं, ठीक है। इनके बारे में भी और भी क्वेश्चन है जो कि पूछे जाते हैं, तो सब कुछ हमने वहां पे अच्छे से डिस्कस किया हुआ है। नेक्स्ट आते हैं, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? काराकोरम, केटू, कंचनजंगा, नंदा देवी, माउंट एवरेस्ट। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, जो कि हमारी कंचनजंगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, राज्यसभा के चुनाव कितने वर्ष पर होते हैं? छह वर्ष, दो वर्ष, पांच वर्ष, चार वर्ष। तो फ्रेंड राज्यसभा के जो चुनाव होते हैं वो प्रत्येक दो वर्ष में होते हैं, ठीक है, क्योंकि वहां पे दो दो वर्ष बाद वो आ, क्योंकि ये स्थायी सदन है, ठीक है, तो दो दो वर्ष बाद वो रिटायर होते रहते हैं लोग, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन टू जो है वो हमारा राइट आंसर है, बी, दो दो वर्ष बाद, ठीक है। और अगर आपको इसके रिगार्डिंग डिटेल में इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप अगेन मैं आपको बोलूंगी ट्वेंटी डे सीरीज देख लीजिए, हमने वहां पे आपको सब चीजें बहुत अच्छे से डिस्कस की हुई हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, भारत के राष्ट्रपति को शपथ ग्रहण कराता है भारत का मुख्य न्यायाधीश, भारत का उपराष्ट्रपति, भारत का लोकसभा अध्यक्ष या फिर भारत का रक्षा मंत्री। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर आए तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, भारत का मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल, राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री या फिर प्रधानमंत्री। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी, जो कि है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है, ठीक है। अगेन इसके रिगार्डिंग और भी इंफॉर्मेशन है वो हमने अपने उन सीरीज में वहां पे डिस्कस की हुई है, तो आप जाके उनको जरूर देख लीजिए अगर आपको डिटेल में और भी इंफॉर्मेशन चाहिए। नेक्स्ट है, गुब्बारे में कौन सी गैस भरी जाती है? हाइड्रोजन, ऑर्गन गैस, हीलियम या फिर ऑक्सीजन। तो फ्रेंड्स जो गुब्बारे में ऑक्सीजन भरी जाती, गैस भरी जाती है वो भरी जाती है हीलियम गैस। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, गोबर गैस का मुख्य घटक कौन सा है? मीथेन, इथेन, प्रोपेन या फिर अमोनिया। तो फ्रेंड्स गोबर गैस की बात करें तो इसका मुख्य घटक यहाँ पर आता है ए, जो कि है हमारा मीथेन। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, लाफिंग गैस किसे कहा जाता है? अमोनिया, नाइट।
nitrous oxide, carbon dioxide या फिर एसिटिलीन। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें तो इसका जो राइट आंसर होगा 25 का वो है हमारा ऑप्शन नंबर बी, जो कि हमारा नाइट्रस ऑक्साइड। तो फ्रेंड्स इसमें हमें चार विकल्प दिए हुए हैं, इनमें से शुद्ध वर्तनी का हमें चयन करना है। अहिल्या, अहिल्या, अहिल्या या फिर अहिल्या। तो फ्रेंड्स इसमें अगर हम शुद्ध वर्तनी की बात करें तो इसका जो राइट आंसर है यहाँ पे वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, जो कि है अहिल्या। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो देखिए वक्रता, वक्रता, वक्रतिता या फिर वक्रतता दिया हुआ है, तो इसमें जो राइट वे है लिखने का वो है ऑप्शन नंबर ए वक्रता। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पे हमसे पूछा गया है इस क्वेश्चन में विलास किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो फ्रेंड्स लास्ट में देखिए विलास आस की आवाज आ रही है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है उपयुक्त पर्यायवाची शब्दों में हमें यहाँ पे बताना है किनारे का क्या पर्यायवाची शब्द होगा। तो फ्रेंड्स किनारे में यहाँ देखें तो इसका पर्यायवाची शब्द है तीर, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पे दिया हुआ है हमारा वृक्ष। तो देखिए फ्रेंड्स वृक्ष में जो पर्यायवाची शब्द यूज हुआ है वो है बिटप, तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट आते हैं बादल। तो फ्रेंड्स बादल में यहाँ जो पर्यायवाची शब्द है वो है इसका मेघ, मेघ माने बादल। नेक्स्ट है, अब यहाँ पे हमसे पूछा गया है ऐसा निम्नलिखित में से किस शब्द में गुण संधि नहीं है, नरेंद्र, परमेश्वर, परोपकार या फिर विद्यार्थी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका राइट आंसर है विद्यार्थी। विद्यार्थी में गुण संधि नहीं है, यहाँ पर इसमें दीर्घ संधि है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर है। अब नेक्स्ट बताना है इनमें से विलोम शब्द का, ऋतु का विलोम शब्द क्या होता है। तो फ्रेंड्स बात करें ऋतु के विलोम शब्द की तो वो यहाँ पे अनऋतु हो जाएगा, लेकिन इसको लिखने का तरीका ये होता है अनऋतु, ठीक है, ऊ की मात्रा आएगी ता में, अनऋतु। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है आदि। तो ये भी बहुत सिंपल है, हम सबको पता है आदि का विलोम शब्द होता है अंत। फिर आता है आवाहन, आवाहन का विलोम शब्द होता है यहाँ पे फ्रेंड्स विसर्जन, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, अब यहाँ पर है जो आकाश में विचरण करता हो, ठीक है, आशा आकाश में विचरण करता हो के लिए एक शब्द क्या होगा, रजनीचर, निशाचर, खच्चर या खेचर। तो फ्रेंड्स इसको बोला जाता है खेचर। नेक्स्ट है गुण शब्द का विलोम क्या होगा, तो गुण का क्या होता है दोष, इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है, अब यहाँ पर हमें बताया हुआ है उस शब्द का चयन कीजिए जिससे इन वाक्यांशों के स्थान पर रख देने से उस संपूर्ण वाक्यांशों का अर्थ प्रकट हो जाए, जैसे कि वह जमीन जिसमें कुछ भी पैदा ना हो वो क्या कहलाती है। तो फ्रेंड्स वो कहलाती है ऊसर, ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है बनावटी रूप को क्या बोलते हैं, अकृत्रिम, कृत्रिम, प्राकृतिक या फिर प्रत्यंच। तो उसको बोलते हैं कृत्रिम, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है जो सब पसीने से उत्पन्न हो उसे क्या कहा जाता है, स्वयंभू, जरायु, स्वदेशज या फिर निर्मूल। तो इसको कहा जाता है स्वदेशज। नेक्स्ट है चट्टान निम्न शब्द किस लिंग से संबंधित है, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग या इनमें से कोई नहीं। तो चट्टान है स्त्रीलिंग से संबंधित।
नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पर हमें संधि विच्छेद बताना है, षण्मार्ग का संधि विच्छेद क्या होगा। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है यहाँ पे वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, षट प्लस मार्ग। नेक्स्ट है मनोरथ। तो फ्रेंड्स मनोरथ का संधि विच्छेद होगा मनाह धन रथ, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं हरीश। हरीश का संधि विच्छेद क्या होगा? तो फ्रेंड्स यहाँ पे हरीश का संधि विच्छेद होगा हरि प्लस ईश। नेक्स्ट है उज्जैनी में कौन सा उपसर्ग है? उप, अप, अपि या उत। तो यहाँ पे इसका right answer option number D उत। सही विकल्प का चयन कीजिए। नीलकमल, तो नीलकमल में कौन सा यहाँ पे प्रयुक्त हुआ है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात करें इसके राइट आंसर की तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट है, इसमें कर्मधारय है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं चतुर्युग। अब इसमें कौन सा समास है? तो इसमें बात करें तो इसमें द्विगु समास है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अंक की बात की जा रही है, जहाँ पे अंकों की बात की जाती है वहाँ द्विगु समास होता है। नेक्स्ट है जवाहर किस भाषा का मूल शब्द है? तो फ्रेंड्स इसकी राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी तत्पुरुष समास। नेक्स्ट है प्रयत्न के आधार पर रा व्यंजन की किस कोटि में आता है? प्रकंपित, संघर्षित, स्पर्श या अर्धस्वर। तो रा आता है प्रकंपित में, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है जो विज्ञान जानता है उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो उसका होगा वैज्ञानिक, तो option A again right answer है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? गांधी जी नित्य चरखा काटते थे, गांधी जी नित्य चरखा चलाते थे, गांधी जी नित्य चरखे को चलाते थे या फिर गांधी जी नित्य चरखे को काटने के लिए चलाते थे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका right answer option number B, Gandhi ji नित्य चरखा चलाते थे। नेक्स्ट है सभा की कार्यवाही शुरू होने जा रही है, सभा की कार्यवाही शुरू करने जा रही है, सभा की कार्यवाही शुरू होने की प्रतीक्षा है या फिर सभा की कार्यवाही शुरू होने वाली है। तो यहाँ पे अगर हम राइट की बात करें तो डी राइट है, सभा की कार्यवाही शुरू होने वाली है। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पे हमें रिक्त स्थान दे रखे हैं, हमें सही विकल्प बताना है। अर्धमूर्छित रोगी रात भर करता रहा, क्या करता रहा? तो फ्रेंड्स अगर हम किसी रोगी की बात करते हैं तो रात भर प्रलाप करता रहता है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है ना मैं किसी की उपेक्षा करता हूँ ना किसी की डैश, तो इसमें क्या आएगा? तो आप इसी से अंदाजा लगा लीजिए उपेक्षा का जो विलोम शब्द है वो क्या होगा। तो उपेक्षा का क्या होता है? अपेक्षा। तो यहाँ पे हो जाएगा ना मैं किसी की उपेक्षा करता हूँ ना ही किसी प्रकार की अपेक्षा, तो यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है जिसकी डैश होती है उसका विनाश निश्चित है, क्या व्युत्पत्ति, निष्पत्ति, उत्पत्ति या फिर संपत्ति। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात की जा रही है तो विनाश के हम विलोम की देख लेते हैं, तो उत्पत्ति होता है तो राइट आंसर है उत्पत्ति, जिसकी उत्पत्ति होती है उसका विनाश निश्चित है। नेक्स्ट है।
अब हमें मुहावरे दिए हों, उनका अर्थ बताना है। आगे कुआ पीछे खाई का क्या मतलब है? तो फ्रेंड्स आगे कुआ पीछे खाई का मतलब होता है दोनों ओर मुसीबत होना। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है उल्टे बांस बरेली को, इसका क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ होता है विपरीत काम करना। तो ऑप्शन ए यहाँ पे अगेन राइट आंसर है। नेक्स्ट है घाट घाट का पानी पीना, इसका क्या मतलब होता है? बेकार होना, विद्वान होना, अनुभवी होना या फिर घर घर स्नान करना। तो इसका जो राइट आंसर है वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, वो है अनुभवी होना, यानी कि हर तरह का उसको अनुभव होना, हर तरह की, हर फील्ड में उसका अनुभव होना। नेक्स्ट है पंचरत्न का समास विग्रह क्या होगा? पांच रत्नों का समूह, पांच रत्नों का संग्रह, पांच रत्न समूह या फिर पांच रत्न जा रहा जा है। तो फ्रेंड यहाँ पर बात करें तो इसका जो राइट आंसर है वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, पांच रत्नों का समूह। नेक्स्ट है जो यश से युक्त हो उसके लिए क्या है? यशस्वी, यशोदा, यशोमती या फिर यशी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यशस्वी। नेक्स्ट है तैरने की इच्छा को कहते हैं तरणिच्छा, तितीर्षा, संतर्पेच्छा या फिर जलावतरणेच्छा। तो यहाँ पे राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन यहाँ पे राइट है हमारा बी तितीर्षा। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पे हमें लोकोक्तियों के अर्थ बताने हैं। कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली, तो इसका क्या राइट आंसर होगा? तो राइट आंसर होगा इसका यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, बड़ों के साथ छोटे लोगों की बराबरी नहीं हो सकती। ठीक है। नेक्स्ट है थोथा चना बाजे घना, यानी कि इसका क्या मतलब होगा? तो फ्रेंड्स राइट आंसर है डी, अल्पज्ञ व्यक्ति अधिक बोलता है। ठीक है। नेक्स्ट है आम के आम गुठलियों के दाम, यानी कि दोहरा लाभ, ठगी करना, नकली वस्तु देना या मनमानी करना। तो आम के आम गुठलियों के दाम का मतलब यहाँ पर होता है दोहरा लाभ होना, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं अकाल और उसके बाद कविता किस कवि की रचना है? नागार्जुन, केदारनाथ अग्रवाल, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला या फिर मुक्तिबोध। तो इसका right answer option number A जो कि है नागार्जुन। नेक्स्ट है अभिशंसा में कौन सा उपसर्ग है? अपि, अभि, अव या फिर अनु। तो इसका right answer option number B, इसमें अभि उपसर्ग है। नेक्स्ट आते हैं महात्मा शब्द में प्रयुक्त समास कौन सा है? तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है बी, इसमें है कर्मधारय समास। नेक्स्ट आते हैं हंसना क्रिया क्या है? सकर्मक, अकर्मक, प्रेरणार्थक या फिर संयुक्त। तो इसका राइट आंसर है सी, प्रेरणार्थक। नेक्स्ट आते हैं।
रक्त है या है नसों में क्षुद्र पानी, जांच कर तू जी दे दे कर जवानी। इन पंक्तियों में कौन सा रस सृजित होता है? वीर, बीभत्स रस, रौद्र रस या फिर श्रृंगार रस। तो इसमें इसका right answer option number A, वीर रस। नेक्स्ट आते हैं, हिमालय से गंगा निकलती है, इस वाक्य में प्रयुक्त कारक विभक्ति क्या है? करण, अपादान, संबंध या अधिकरण। तो फ्रेंड्स का right answer option number B, अपादान कारक। नेक्स्ट है, मोहन ने कहा कि वह यहाँ नहीं, वह नहीं आएगा। इस वाक्य में मोहन ने कहा क्या है? उपवाक्य, सरल वाक्य, तैतीस या फिर संयुक्त वाक्य। तो इसमें इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ये एक तरह का उपवाक्य है। ठीक है, मोहन ने कहा कि। नेक्स्ट आते हैं, उत्पत्ति की दृष्टि से शब्दों का भेद निम्न में से कौन है? तत्सम, तद्भव, देशज या फिर योग रूढ़। तो फ्रेंड्स उत्पत्ति की दृष्टि से बात करें यहाँ पर तो इसका right answer option number D, ये एक तरह का योग रूढ़ है। ठीक है, नेक्स्ट है, तुलनात्मक विशेषण की हिंदी में कितनी अवस्थाएं होती हैं? दो, तीन, चार या केवल एक? तो इसकी होती हैं तीन, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश के सामने अंधेरा टिक ना सका, यह किस प्रकार का वाक्य है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए, ये एक तरह का सरल वाक्य है। नेक्स्ट है, स्वर कितने होते हैं? पाँच, सात, नौ या दस? तो यहाँ पर हम बात करें तो ये होते हैं दस, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन अगर हम बात करें, जैसे कि मैंने अपनी और भी वीडियोस में बताया था, आपने हमारी ट्वेंटी डे सीरीज वीडियो भी देखी होगी, तो वहाँ भी हमने ये बात की थी स्वरों की। तो फ्रेंड्स अगर देखिए यहाँ पर वैसे तो स्वर हमारे टोटल ग्यारह होते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में दे रखा है पाँच, सात, नौ, दस, तो आप दस पर ही टिक कीजिएगा। वैसे ग्यारह होते हैं स्वर। ह्रस्व और दीर्घ में ह्रस्व हमारे तीन होते हैं, आ, ई, उ, और दीर्घ जो होते हैं वो होते हैं हमारी आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ, छोटी ए, बड़ी ए, छोटा ऊ, बड़ा ऊ और री। ठीक है, तो ये ग्यारह होते हैं, लेकिन ऑप्शन में दस हैं तो आप दस ही टिक कीजिएगा, और अगर ग्यारह आते हैं तो ग्यारह टिक कीजिएगा।
पर एक इमेज दी गई है, फर्स्ट इमेज की बात करें तो यहाँ पर ये स्ट्रेट है और ये थोड़ा क्या है, ये थोड़ा सा डाउनवर्ड में इसको यहाँ पर ये घुमी हुई है। उसी तरह से आप नीचे वाली सेकंड इमेज इसकी देखें तो देखिए नीचे वाली क्या है, स्ट्रेट है, ऊपर से जो थोड़ा सा फोल्ड है ये हमारी सेकंड इमेज है। थर्ड में देखिए दोनों, इसमें अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये इस तरह से बना हुआ है, यहाँ पे भी स्ट्रेट है एंड सेकंड यहाँ पर ये बिल्कुल आउटसाइड में है। लेकिन अगर हम उसी तरह से बात करें फ्रेंड्स तो देखिए तीनों में क्या हो गया, क्या सिमिलरिटी है कि एक रेखा हमारी बिल्कुल स्ट्रेट है, ये स्ट्रेट है, ये स्ट्रेट है। लेकिन फ्रेंड्स इस फोर्थ इमेजेस में देखें तो देखिए यहाँ पर जो इमेज दी गई है इसमें ये भी मुड़ी हुई है और ये भी मुड़ी हुई है, इसमें एक भी रेखा जो है वो स्ट्रेट नहीं है। जबकि दो इन तीनों इमेजेस में क्या बताया गया है कि हमारी जो एक लाइन है वो स्ट्रेट होनी चाहिए। इसमें हमारी ये वाली लाइन स्ट्रेट है, इसमें हमारी नीचे की लाइन स्ट्रेट है एंड इसमें हमारी ऊपर की लाइन स्ट्रेट है, जबकि इस वाली इमेज में हमारी कोई भी लाइन स्ट्रेट नहीं है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए फ्रेंड्स इस तरह के क्वेश्चंस को करने में आपको एक चीज याद रखनी है। देखिए सबसे बड़ा डिफरेंस, बहुत ही बारीक डिफरेंस है, आप अगर इस चीज को पकड़ पाए तो देखिए नीचे इनकी जो ये जो आपको एक डिजाइन दी हुई है, ठीक है, इस तरह से इनकी हैंड है, ठीक है, ये इनके हैंड निकले हुए हैं। अब नीचे आप देखें तो देखिए फ्रेंड्स नीचे इस तरह की जो इमेज बनी हुई है इसमें थोड़ा सा ये थोड़ा सा मुड़ा हुआ है चीजें, ठीक है, इसमें भी मुड़ा हुआ है, इसमें भी मुड़ा हुआ है एंड इसमें भी मुड़ा हुआ है, जबकि ये वाली क्या है, थर्ड वाली इमेज, इसमें नीचे क्या है बिल्कुल स्ट्रेट दे रखा है। तो आप इससे ये पता लगा सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे क्या है, राइट आंसर है। ठीक उसी तरह से हम फिफ्थ क्वेश्चन पर आए तो यहाँ देखिए, देखिए फ्रेंड्स इस सर्कल में वन, अगर हम बात करें तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट या फिर वन अपॉइंट टू का यहाँ पर लिया गया है रेशो, ये भी वन टू का रेशो है, ये भी वन टू का रेशो है, जबकि इसकी बात करें तो टू थर्ड का शो हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये जो डिफरेंट है इजीली पता कर सकते हैं, ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। सेम उसी तरह से सिक्स क्वेश्चन पे आते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमें ये स्क्वायर दे रखा है, स्क्वायर के अंदर हमें हाफ सर्किल दे रखा है, जिसमें कि दो हाफ सर्किल हमारे अंदर की तरफ है और दो हाफ सर्किल हमारे बाहर की तरफ है। इसमें क्या है, हमारे तीन सर्किल अंदर हैं और एक बाहर है, तो ये अलग हो गई। चेक करने के लिए आगे आए तो देखिए दो अंदर हैं और दो बाहर हैं, इसमें दो अंदर हैं और दो बाहर हैं, अलग क्या हो गया, ऑप्शन बी। तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं फ्रेंड्स, अब यहाँ पर देखिए एक और चीज है, आप इस चीज को पकड़िएगा। देखिए मैं आपको एक बना के दिखा देती हूँ। इस तरह का ये रो है, एरो बना हुआ है इस तरह का, और देखिए यहाँ पर जो इमेज दी हुई है इसमें बाहर की तरफ ये पूरा फिल है, एक तरफ पूरा फिल है ब्लैक और एक तरफ ये क्या है, खाली है, ठीक है, फिल करा हुआ नहीं है, और दूसरी तरफ ये इमेज बनी हुई है वाई की शेप में, ठीक है। तो आप ये चेक कीजिए, देखिए वाई की तरफ जो इमेज है और वाई की तरफ जो ये बना हुआ है चीज, वो वहां पे क्या है, ट्रांसपेरेंट है। तो देखिए ये वाई की तरफ है और ट्रांसपेरेंट है, ये वाई की तरफ है लेकिन डार्क है, ये वाई की तरफ ट्रांसपेरेंट है एंड ये वाई की तरफ ट्रांसपेरेंट है। तो आप चेक कर सकते हैं कि ये अलग है क्योंकि वाई की तरफ ये ब्लैक कलर में ये कलर किया हुआ है। तो आप इजीली बता सकते हैं कि ये वाली इमेज हमारी अलग है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। आई होप आपको ये क्लियर हो रही होंगी।
नेक्स्ट है, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमें ये टाइम गिवन है। अब देखिए आप इससे पता लगा सकते हैं, यहाँ पर देखिए जो हमारी जो इस तरह से हमें यहाँ पे सुई दे रखी है, इस तरह से हमारी सुई है। तो फ्रेंड्स अगर हम घंटे की सुई का अंदाजा लगाएं तो देखिए घंटे की सुई में इस तरह से एक यहाँ पे पॉइंट भी दे रखा है, ठीक है, इस तरह से यहाँ पे एक पॉइंट दे रखा है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये अभी पांच पर आने वाली है इस, और यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पर हमारा क्या आता है, यहाँ पर आता है हमारा नाइन। तो ये पांच पर आने वाले हैं, यानी कितने बज रहे हैं, पौने पांच। और यहाँ पे बात करें तो फ्रेंड्स ये भी अलग है, क्योंकि यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर क्या है, फिफ्टीन है और ये यहाँ पर पांच पर पूरा आ चुका है, तो ये हमारा थोड़ा यहाँ पर अलग है। तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी, बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर है, क्योंकि इस तरह से ये जो इमेज है ये गलत बनी हुई है, बाकी सारा ये इमेज हमारी करेक्ट है। नेक्स्ट आते हैं नाइन क्वेश्चन पर। अब देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में ये क्या है, हमारी क्लॉकवाइज घूम रही है, ये भी हमारी क्लॉकवाइज है और ये भी हमारी क्लॉकवाइज घूम रही है, लेकिन ये क्या है, हमारी एंटी क्लॉकवाइज है। तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर है। एक बार मैं आपको इरेज करके दिखा देती हूँ, आप क्लियर देख लीजिए। ये ऑप्शन नंबर ए है हमारा क्लॉकवाइज, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी है हमारा क्लॉकवाइज और ऑप्शन नंबर डी भी क्लॉकवाइज है, जबकि सी हमारा क्या हो गया, एंटी क्लॉकवाइज यहाँ पे चल रहा है, तो हमारा ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ सर्किल के अंदर जो इमेज दे रखी है उसका जो डायरेक्शन है, यानी कि देखिए ये हमारा सर्किल है और इसके अंदर जो इमेज दे रखी है ये पूरी बनी हुई है, इसका जो डायरेक्शन है उसके नीचे जो एरो दे रखा है उसका भी वही डायरेक्शन है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर डायरेक्शन बी में अलग हो गया, सी में डायरेक्शन बिल्कुल सही है क्योंकि ये अंदर की इमेज का जो डायरेक्शन है वही बाहर के एरो का है, इसमें भी इसका जो डायरेक्शन है वही बाहर के एरो का है, जबकि बी ऑप्शन में ऐसा नहीं है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, अब देखिए फ्रेंड्स ये तीनों इमेज हमारी सिमिलर हैं, जबकि ये इमेज हमारी अलग है, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। कुछ क्वेश्चन तो आप इजीली कर लेंगे। अब देखिए एक इस ये वाली इमेज भी हो गई, इस इमेज में क्या है, चार हमें भुजा दे रखी हैं, इसकी भी चार भुजाएं हैं, इसकी भी चार भुजाएं हैं, लेकिन इस इमेज में क्या है, तीन भुजाएं हैं इसकी, ठीक है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। अब देखिए फ्रेंड्स कुछ क्वेश्चंस तो आप इजीली कर सकते हैं। यहाँ देखिए यहाँ जो भी इमेज दे रखी है उसके अंदर जो लाइंस हैं वो बहुत पास पास हैं, इसके अंदर भी लाइन अंदर पास पास में है, इसमें भी अंदर लाइंस जो हैं वो बहुत पास हैं, लेकिन इसमें जो इमेज दे रखी है देखिए लाइन तो है बट बहुत दूर दूर है, तो ये बिल्कुल ही अलग दिख रही है। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। फोर्टीन क्वेश्चन पे आते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स फोर्टीन क्वेश्चन में जो हमारे इमेज दे रखी है इसमें जो एक एरो का जो डायरेक्शन है दूसरे एरो का डायरेक्शन उससे डिफर है, यानी कि दोनों क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में है। ये भी उसी तरह से है, ये भी उसी तरह से, जबकि सी का क्या है, दोनों ही एरो जो हैं एक ही डायरेक्शन में चल रहे हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर ये वाली आकृति हमारी बिल्कुल डिफरेंट है, जबकि ये तीनों हमारे रिजेंबल कर रहे हैं कि फोर चीजें हैं, फोर अलग-अलग हैं। यहाँ पे फोर तो हैं, फोर ये पेटल बनी हुई है हमारी, लेकिन यहाँ पर ये क्या है, दोनों चारों हमारी मिली हुई है, एक फ्लावर की शेप में है, जबकि ये किसी भी तरह का फ्लावर नहीं बना रहे हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा बिल्कुल डिफर है, आंसर हमारा ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर अगर ए को बनाएंगे तो हमें जो यहाँ पर हम लाइन यूज करेंगे उसको हमें फोल्ड करने की कहीं भी जरूरत नहीं है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन यूज हो रही है। एफ में भी हम स्ट्रेट लाइन यूज करते हैं, के में भी हम स्ट्रेट लाइन यूज करते हैं, जबकि अगर हम डी बनाए तो डी में हमें लाइन क्या करनी पड़ेगी, थोड़ी मोल्ड करनी पड़ेगी, ठीक है, उसको हमें थोड़ा घुमाना पड़ेगा तब हमारा डी बनेगा। डी हमारा इस तरह से नहीं बनता, ठीक है, अगर हम बात करें तो। तो यहाँ पे हमारा डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इसका कोई और कॉन्सेप्ट भी हो सकता है, बट मुझे कॉन्सेप्ट बहुत ईजी लगा। अगर आपको लगता है कि ए एफ के का कोई और कॉन्सेप्ट है इसमें आने का तो आप जरूर बताइएगा, बट मुझे ये कॉन्सेप्ट बहुत सही लगा क्योंकि यहाँ पर ए हम सिंपल बना सकते हैं एक लाइन, लाइन ड्रॉ करके, एफ भी लाइन ड्रॉ करके कर सकते हैं, के भी लाइन ड्रॉ करके कर सकते हैं, लेकिन डी जो है हमारा लाइन ड्रॉ करके नहीं बनेगा। नेक्स्ट है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स। अब आप देखिए टू और फोर किसी भी तरह से टू नहीं होता, वन और जीरो को प्लस करेंगे तो वन ही होता है, थ्री और फोर को प्लस करेंगे तो सेवन होता है, टू और थ्री को प्लस करेंगे तो फाइव होता है, जबकि टू और फोर को प्लस करेंगे तो यहाँ सिक्स आना चाहिए था, जबकि दिया हुआ है टू, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अब देखिए फ्रेंड्स, एटीन नंबर का जो क्वेश्चन है, यहाँ पे थोड़ा आपको कंफ्यूजन हो सकता था, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा चेंज करके आपकी जो, जो डाउट था, जो डाउट हो सकता था आपको, वो बिल्कुल वहां पर रिमूव कर दिया गया है। देखिए यहाँ पर जो अगर हम बात करें, यहाँ पर चार लाइन यूज करके इसको बनाया गया है। यहाँ पर अगर हम बात करें दो छह लाइन को यूज करके बनाया गया है, इसकी अगर हम बात करें तो पांच लाइन को यूज करके बनाया गया है। तो अगर इस तरह से कॉन्सेप्ट लेते और ये तीन से, तो ये सही था। हम किस तरह से इसको अलग कर पाते, थ्री ये हो गया, फोर ये हो गया, फाइव ये हो गया, सिक्स ये हो गया, यहाँ पर हमें कंफ्यूजन होता। लेकिन सबसे बड़ी चीज है यहाँ पे, यहाँ पर इस, इसमें क्या दे रखा है, एक फिलिंग सर्किल दे रखा है, जबकि किसी में भी सर्किल यहाँ पे अंदर नहीं गिवन है। तो ऑप्शन डी अलग है, तो राइट आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर डी। बहुत सिंपल है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये दोनों चीजें एक जैसी दिख रही हैं जबकि ये दोनों अलग नहीं है, एक जैसी नहीं है। तो देखिए अगर यहाँ पे डब्लू इस तरह, एम इस तरह से दे रखा है और उसके नीचे इस तरह से रो है, और अगर एम को हमने इस तरह से कर दिया तो नीचे यहाँ पर इसके लाइन आ गई, यानी कि ये बिल्कुल सही है। सेम उसी तरह से अगर हम इस वाले डिजाइन की बात करें तो ये कुछ इस तरह से बना हुआ है एंड लाइन इस तरह से। तो अगर हम इस तरह से इसको बनाते तो ये कैसा बनता, इस तरह से एंड ये ऐसे होता, जबकि ये पूरा कवर है, पूरा, अ, स्क्वायर में बना हुआ है। तो बी हमारा डिफरेंट है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा सर्किल तो गिवन है, लेकिन वो क्या हो गया, थोड़ा टेढ़ा है, तो इसको सीधा कर दिया गया है, लेकिन और किसी तरह के चेंजेस नहीं किए गए हैं। सेम उसी तरह से ये हमारा टेढ़ा है, ठीक है, इसको सीधा किस तरह से किया जाएगा, इसको सीधा किया जाता तो इसकी इमेज कुछ इस तरह से बनती, जबकि इन्होंने क्या कर दिया, इसमें इसको कर दिया बाहर की तरफ, इसको फोल्ड कर दिया, ठीक है, बाहर की तरफ इसको घुमा दिया, तो ये अलग है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। सेम आते हैं उसी तरह से हम 21 क्वेश्चन पे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो एक लाइन यूज की गई है दूसरी का मेजरमेंट भी उतना ही है, यानी कि दो लाइन यूज करी गई है और दोनों की जो लंबाई है वो एक बराबर है। इसमें भी जो यूज किया गया है दोनों की लंबाई एक बराबर है, इसमें भी दोनों की लंबाई एक बराबर है, जबकि इस तरह से नहीं है। ये थोड़ी जो, अम, इमेज है आप खुद देखिए बहुत अलग लग रही है अगर हम मेजरमेंट के अकॉर्डिंग बात करें तो। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, देखिए यहाँ पर हमें जो, अ, शेप दे रखी है ये हमारी स्क्वायर में काउंट की जाएगी, ये भी हमारी स्क्वायर में काउंट की जा सकती है, ये भी हमारे, ये भी हमारी एक इमेज का पार्ट हो सकती है, बट ये हमारी किसी भी इमेज का पार्ट नहीं है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा क्या है, राइट आंसर है। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का। अब देखिए फ्रेंड्स, इन चारों इमेज की अगर हम बात करें तो सबके अंदर अंदर जो हमें इमेज दे रखी है वो कुछ एरो की शेप में दे रखी है, जैसा हमारा आगे से एरो होता है उस शेप में ये हमें आ-, इसके अंदर गिवन है, जबकि हमारे इसके अंदर क्या है, अ, स्क्वायर दे रखा है, इस तरह का कोई एरो गिवन नहीं है। तो हम इससे इसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो इसी वजह से हमारा जो ऑप्शन बी हो जाता है अलग बिल्कुल, तो हमारा जो राइट आंसर होगा यहाँ ऑप्शन बी राइट आंसर है। तो I hope यहाँ पे आपको वीडियो पसंद आया होगा।
देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है the following statement from which scholar, यानी कि ऐसा कौन सा स्कॉलर है जिसने कहा था कि book keeping is the foundation on which the structure of the present trade is held, यानी कि बुक कीपिंग वह नींव है जिस पर वर्तमान व्यापार का ढांचा ठहरा हुआ है, ये किसने कहा था? ऑप्शंस है बीजी बीकरी, मेनहार, ओल्ड कैसल या फिर नन ऑफ these. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, जो कि है बीजी बीकरी। बीजी बीकरी ने कहा था और फ्रेंड्स ये फेमस स्टेटमेंट है तो आप इसको याद रखिएगा, हो सकता है कि यही स्टेटमेंट से आ-, ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is suppose to start book keeping, यानी कि जो बुक कीपिंग है उसको किसने स्टार्ट किया था या उसका प्रारंभकर्ता कौन था। ऑप्शंस हैं बीजी बिक्री, लुकस पैसियोली, ओट कैसर या फिर मैना। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पता होगा जो बुक कीपिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो दिया था ल्यूकस पैसियोली ने, ठीक है। ल्यूकस पैसियोली के बारे में एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, तो इसका थोड़ा सा आप पढ़ लीजिएगा, कौन थे ये, कहाँ इनका बर्थ था और कौन सी बुक लिखी थी, इन सब चीज़ के बारे में, ठीक है। तो ऑप्शन टू यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, what is the name of the method of accounting according to the certain rules of books of accounts, यानी कि जो हमारे अकाउंटिंग के बेसिस पर जब हम रिकॉर्ड करते हैं तो उस बुक्स को क्या कहते हैं, अंकेक्षक यानी कि ऑडिट, बुक कीपिंग, अकाउंटिंग या फिर नन ऑफ these. तो जब हम अपने सारे अकाउंट्स रिकॉर्ड करते हैं तो उससे कहा जाता है बुक कीपिंग यानी कि पुस्तपालन। ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, What, what name is given to the method of, uh, third of authorning, uh, and classifying the model form of deals and events, uh, events of financial nature and making subtitle, यानी कि जो भी हम, uh, अपने लेखे करते हैं या वित्तीय सौदों का जो भी हम रिकॉर्ड करते हैं उनकी जो, uh, विधि होती है उस विधि को क्या कहा जाता है, बुक कीपिंग, ऑडिटिंग, ऑडिट या फिर अकाउंटिंग वर्क या कॉस्ट अकाउंटिंग। तो फ्रेंड्स उसको कहा जाता है अकाउंटिंग वर्क यानी कि लेखा कर्म। ऑप्शन थ्री यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बुक कीपिंग मीन्स। अब बुक कीपिंग क्या है यानी कि पुस्तपालन का अर्थ, बुक कीपिंग बुक्स यानी कि बुक्स को रखना, कीपिंग बुक्स इन ऑफिस या फिर keeping business accounts in books या फिर नन ऑफ these. तो बुक कीपिंग का यहाँ पे राइट आंसर होगा, इसका मतलब होता है जो भी हमारे बिजनेस से रिलेटेड रिकॉर्ड्स हैं उनको बुक में रखना। तो ऑप्शन थ्री यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what was the name of the father of double accounting system. जो डबल अकाउंटिंग सिस्टम है उसके फादर का क्या नाम है, Lucas Pacioli, Henri Fayol, Adam Smith या फिर हेनरी फ्योल। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें डबल अकाउंटिंग सिस्टम की तो इसके फादर कहे जाते हैं हमारे, आप बताइए, आप, आपको इसका आंसर पता होना चाहिए, बहुत सिंपल है, इसके फादर कहे जाते हैं ल्यूकस पैसियोली, ठीक है। इनके बारे में बहुत पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है what was the name of the book written by Lucas Pacioli. Lucas Pacioli द्वारा जो बुक लिखी गई थी उसका क्या नाम है, यानी कि economics, accounting elements, the computerist scriptures या फिर नन ऑफ these. तो देखिए यहाँ पर बुक भी आ गई, मैंने अभी आपको बताया था कि बुक के बारे में बहुत पूछा जाता है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री जो कि है द कंप्यूटरिस्ट स्क्रिप्चरिस्ट, ये लुकस पैसियोली द्वारा लिखी हुई पुस्तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in double accounting system each transaction had its form, यानी डबल अकाउंटिंग सिस्टम में जो ट्रांजेक्शन्स होते हैं वो कितनी तरह के होते हैं, एक, दो, तीन या चार। तो आप सबको पता है डबल अकाउंटिंग सिस्टम के अंदर जब हम एंट्री करते हैं तो उसमें जो रिकॉर्ड किए जाते हैं ट्रांजेक्शन्स वो दो तरह से किए जाते हैं, ठीक है, यानी कि सभी ट्रांजेक्शन्स का डेबिट होता है और क्रेडिट भी होता है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन टू हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, Is called the first step of accounting. अब अकाउंटिंग का फर्स्ट स्टेप क्या कहा जाता है आपको ये बताना है। ऑप्शंस हैं जर्नल, लेजर, फाइनल अकाउंट या फिर ट्रायल बैलेंस। ये भी अगेन सिंपल क्वेश्चन है, आपको इसका आंसर पता होगा। जब हम अकाउंटिंग करते हैं तो फर्स्ट स्टेप आता है हमारा जर्नल और इसमें हमारा लास्ट स्टेप होता है फाइनल अकाउंट, ठीक है। तो ये फर्स्ट एंड लास्ट स्टेप दोनों याद रखिएगा। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा, जर्नल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of the amount from which the question is, uh, sorry, from which the business is started. यानी कि उस, uh, जब हम अपने बिजनेस को स्टार्ट करते हैं जिस अमाउंट से, तो वो अमाउंट क्या कहलाता है? कैश, कैपिटल, असेट्स या फिर नन ऑफ these. तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम किसी भी, अ, अ, जो भी राशि हम अपने बिजनेस में लगाते हैं तो, अ, बिजनेस में लगाई हुई राशि हमारी कैपिटल कहलाती है। कहते हैं ना कि हमने अपनी इत-, इतनी कैपिटल से बिजनेस स्टार्ट किया है। फिर उसमें, अ, सब डिवाइडेशन होता है उसका, जैसे कि authorised capital, paid up capital, वो अलग फॉर्मेट है। लेकिन जब हम बिजनेस को स्टार्ट करते हैं तो हम, अ, जो भी उसमें मनी इन्वेस्ट करते हैं वो हमारी कैपिटल कहलाती है। तो ऑप्शन 2 यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं फ्रेंड्स। आई होप ये सारे आप इजीली कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही सिंपल हैं, बेसिक हैं और, अ, आपके ENTRANCE EXAM में बेसिक नॉलेज भी आपकी जज की जाती है। नेक्स्ट है, where was the father of the accounting system Lucas Pacioli born. यानी कि जो ल्यूकस पैसोली अकाउंटिंग, अ, के फादर हैं डबल अकाउंटिंग सिस्टम के, तो ये कहाँ पे बॉर्न या फिर कहाँ पर इनका जन्म हुआ था? इटली, फ्रांस, अमेरिका या ब्रिटेन। इनके बारे में बहुत पूछा जाता है फ्रेंड्स, तो इनके बारे में आप अच्छे से याद रखिए। इनका जन्म हुआ था इटली में, ये इटली के निवासी थे, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the discount giving to increase sale. यानी कि अपनी सेल को इंक्रीज करने के लिए किस तरह का डिस्काउंट दिया जाता है? Trade discount, cash discount, discount received या फिर नन ऑफ these. तो इन जब हम अपनी सेल को इंक्रीज करते हैं तो उसके, अ, समय जो हमें, अ, डिस्काउंट देते हैं वो देते हैं हम ट्रेड डिस्काउंट। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इसका मेन पर्पस ही होता है डिस्काउंट देना, और यहाँ पे एक जो कैश, वो सॉरी इंक्रीज करना सेल को, और कैश डिस्काउंट का मतलब होता है कि जल्द से जल्द हम अपना पेमेंट ले लें कस्टमर से, इसलिए कैश डिस्काउंट दिया जाता है। डिस्काउंट रिसीव्ड भी किसी भी फॉर्म में हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है, what is the assumption which is not accounted for in the books. अब वो कौन सी एजम्पशन है या जिसको हम अपनी बुक्स के अंदर रिकॉर्ड नहीं करते हैं? Cash discount, rebate on creditor, trade discount या फिर नन ऑफ these. तो फ्रेंड्स ये भी बेसिक क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। हम अपनी बुक के अंदर कभी भी ट्रेड डिस्काउंट को इंक्लूड नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा ट्रेड डिस्काउंट है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, इसको मेंशन नहीं किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the discount giving for early payment is called. अब वो कौन सा डिस्काउंट है जो कि अर्ली पेमेंट देने के लिए, शीघ्र भुगतान करने के लिए दिया जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं? अभी मैंने आपको ऊपर भी समझाया था, trade discount, cash discount, both business and cash discount या फिर नन ऑफ दीज। तो देखिए इसका यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा option number B, cash discount. Next question है what is called the amount और goods the trader extracts the personal use for in business. अब वो ऐसा कौन सा यहाँ पर व्यक्तिगत यूज के लिए जो माल निकाल रहा है अपने बिजनेस से अपने पर्सनल यूज के लिए, उसको क्या कहा जाता है? द लोन, फाइनेंस, ड्राइंग्स या फिर कैश। तो फ्रेंड्स इसको कहा जाता है कैश। ऑप्शन थ्री यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, choose withdrawal from the following. अब यहाँ पर हमें निम्न में से ये चूज करना है कि विड्रॉल यानी कि आहरण कौन सा है, लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम है या फिर हाउस होल्ड एक्सपेंडिचर, इनकम टैक्स या फिर नन ऑफ दीज। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें ड्राइंग की, आपको पता होगा ड्राइंग वो, अ, एक्सपेंस होता है जो कि हम अपने बिजनेस में से अपने पर्सनल यूज के लिए करते हैं, ये एक लायबिलिटी की तरह यूज किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो, अ, हमें एग्जाम्पल्स दे रखे हैं इनमें से अगर हम बात करें घरेलू व्यय या फिर, अ, जीवन बीमा निगम, आयकर, इनमें से कोई भी हमारा, अ, ड्राइंग का एग्जाम्पल नहीं है। घरेलू व्यय यानी कि घर में किए गए एक्सपेंस, इसमें ये डिन-, अ, नहीं आ रहा निकल के कि उसने बिजनेस में से कुछ भी अमाउंट निकाला है, ठीक है। और इनकम टैक्स और जीवन बीमा ये तो उसके बिजनेस के खर्चे हैं, ठीक है। तो ऑप्शन फोर यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the item which is used by the merchant is called. अब ऐसा आइटम जो कि मर्चेंट के द्वारा यूज किया जा रहा है वो क्या कहलाता है? गुड्स, असेट्स, लायबिलिटी या फिर नन ऑफ दीज। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर इसकी बात करें तो देखिए यहाँ पर गुड्स जो है वो यूज किया जाता है मर्चेंट के द्वारा। जो भी पर्सन अपने बिजनेस में जो भी, अ, जिस, जिसका वो बिजनेस कर रहा है उसके पर्पज से वो कोई भी सामान खरीदता है तो वो जिसका बिजनेस करता है वो सामान उसके लिए माल कहलाता है यानी कि गुड्स कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के क्वेश्चन, बहुत बेसिक थे। इसके बाद ही हम आपके लिए एक और प्रैक्टिस सेट लेकर आ रहे हैं जिसमें हमारे बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे, लगभग, अ, 250 क्वेश्चंस हैं, तो आप उसको भी जरूर देखिएगा। वीडियो ये पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स का शेयर कीजिए। किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ जरूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।